बरेली के जलस्पिताल में आज उस वक्त खंगामा खड़ा हो गया जब उपचार को लेकर एक मरीज बच्च्छे के पिता ने इस टाफ से दवाई के बारे में कुछ पूछ लिया आरोपे कितनी सी बात पर उसके साथ हाथा पाई कर दी गई इस मामले की खबर फैलते ही जलस्पिताल में हड़कंप मच गया वहीं परेट शक्स ने आरोपी स्वास्त कर्मी के खिलाफ स्वास्त विभाग के उच्छाधिकारियों समेथ पोलिस में तहरीर देकर कारेवाई की मांग किया है जो अनकारी के मुताबिक इज़त नगर थाना शेत्र में रोड नमबर 6 सिधार्ट नगर के रहने वाले बलवन सिंग के बेटे को एक सपता से बुखार आ रहा था जिन्होंने दो दिन अपने बेटे को इलाज के लिए जलास्पताल में भरती कर रहा था बलवन्त सिंग का रोपै के स्टाफ से लेकर डॉक्टर तक मरीजों के साथ अबद्र वहवार करते हैं जहां उनके बेटे का लापरवाई से इलाज किया जा रहा था इसको लेकर उन्होंने स्टाफ नर्स से इसके शिकायद की तो स्टाफ नर्स ने उन्हें चुप रहने की सलाह दी जिसकी बलवन्त सिंग ने ADSIC डॉक्टर अलका शर्मा से शिकायद की इसके बाद उन्होंने एक स्वास कर्मी से अस्पताल में भरती अपने बेटे की दवाई के बारे में पूछ लिया जिस पर उसने हाथा पाई कर दी इसके बाद बलवन्त सिंग ने दोबारत से शिकायद दर्च करा के कारेवाई की मांग की है अब ही यही बात हुई थी कि उन्होंने बुलाया हमें मैडम अलका जिस से बात हुई थी वह हमें समझा के चलेगे हम कुछ लिए बोले हमें कोई बात नहीं है जब डॉक्टर राएंगे तो वह अपनी हिसाफ से ट्रीटमेंट करेंगे लेकिन क्या था है कि डॉक्टर साथ में बुलाया और बोले है कि नहां भीड़क ऐसे लिगा रहे हैं लोगों को बाहर लिगा दिया हुए हमने मैडम से सिर्फ पुछा है कि कहना मैडम हमें यह तो बता सकते है आप जवाई को बताई नहीं जाए कि हमने कोई वाद नहीं है आप अपने साथ से दवाई देजे लेंग बच्चा ठीक होना चाहिए डॉक्टर के साथ क्या हुआ आपको साथ यह बताई है कि हमने कहीं कि हमने कहा कि कोई बात नहीं है आप तो डॉक्टर है अप तो कोई यहां आए गरीव इस था यह हमसे बहुत करने लगए हाथ आप डॉक्टर साथ को नाम नीमी जमानों मैं बस्वाई पेज जानता हुए